Hello everyone, this is my YouTube channel School English और आज हम लोग पढ़ेंगे knowing our numbers part
Seven.
Okay तुम लोग अगर चाहो तो पार्ट वन से स्टार्ट कर सकते हो, उसका मैं लिंक आई बटन में दे दूंगा, वहाँ से तुम लोग स्टार्ट कर सकते हो। ठीक है, चलो फिर स्टार्ट करते हैं। लार्ज नंबर इन प्रैक्टिस, हम लोगों को जो बड़ा नंबर होता है वो प्रैक्टिस करना है। ठीक है, इन अर्लियर क्लासेस, इससे पहले क्लासेस में, मतलब अभी तुम लोग सिक्स में पढ़ रहे हो, क्लास फाइव में क्या हुआ है, we have learned that we use centimetre. हम लोगों ने सेंटीमीटर के बारे में पढ़ा है, जो हम लोग डिनोट करते हैं सी एम से, as a unit of length. वो क्या है, यूनिट ऑफ लेंथ, मतलब लेंथ मेज़र करने की एक यूनिट। ठीक है, for measuring the length of a pencil, एक पेंसिल का कितना लेंथ होता है वो मेज़र करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। The width of a book, एक बुक कितना मोटा होता है या फिर कितना लंबा होता है, ठीक है, और नोटबुक, ये सब मेज़र करने के लिए हम लोग सेंटीमीटर यूज़ करते हैं। ठीक है, our ruler has marks on each centimetre, हम लोगों के पास जो स्केल होता है, ठीक है, वहाँ पे मार्क्स होता है सेंटीमीटर में। ठीक है, for measuring the thickness of pencil however we find centimetres too big. क्या होता है, हम लोगों को एक पेंसिल का थिकनेस मेज़र करने के लिए, मतलब कितना मोटा है वो मेज़र करने के लिए सेंटीमीटर यूज़ करते हैं, लेकिन सेंटीमीटर बहुत बड़ा लगता है। ठीक है, मतलब सेंटीमीटर भी बहुत बड़ा हो जाता है, इसीलिए वी यूज़ मिलीमीटर। अगर हमें मतलब बहुत छोटा कुछ मेज़र करना है तो हम मिलीमीटर यूज़ करते हैं। ठीक है, to show the thickness of a pencil, जो हम लोग एक पेंसिल का थिकनेस मेज़र करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, a ten millimetres is equal to one centimetre. यहाँ पे तुम लोगों को बोला गया है दस मिलीमीटर अगर हो जाए तो वो इक्वल टू होगा वन सेंटीमीटर के। ठीक है, मतलब वन सेंटीमीटर और दस मिलीमीटर सेम है। ठीक है, to measure the length of the classroom और द स्कूल बिल्डिंग, अगर हम लोगों को एक क्लासरूम का लेंथ मेज़र करना है और स्कूल बिल्डिंग का लेंथ मेज़र करना है, we shall find centimetre too small.
तो फिर हम लोग सेंटीमीटर से नहीं मेज़र कर सकते हैं, तो फिर बहुत ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है, सेंटीमीटर बहुत छोटा हो जाएगा। We use metre for the purpose, तो फिर वहाँ पे हम लोग मीटर यूज़ करते हैं, ठीक है। जैसे कि one metre is equal to hundred centimetre. One metre कितना होता है? सौ सेंटीमीटर मिला के वन मीटर होता है, ठीक है। वैसे ही वन थाउजेंड मिलीमीटर मिला के वन मीटर होता है। ये भी हम लोगों को जानना चाहिए, ठीक है। Even metre is too small, metre भी बहुत छोटा हो जाता है। कब? When we have to state distance between cities. अगर हमें एक सिटी से दूसरा सिटी का जो डिस्टेंस है वो मेज़र करना है तो फिर मीटर भी बहुत छोटा हो जाएगा, ठीक है। से दिल्ली एंड मुंबई और चेन्नई एंड कोलकाता। अगर हमें दिल्ली से मुंबई का मेज़र करना हो तो बहुत छोटा हो जाएगा, क्या होगा? मीटर। और अगर चेन्नई से कोलकाता करना होगा तो भी जो मीटर है उससे काम नहीं चलेगा। For this we need kilometre. इसके लिए हम लोगों को चाहिए किलोमीटर, ठीक है, जो हम लोग डिनोट करते हैं के एम लिख के, ठीक है, जो यहाँ पे ब्रैकेट में लिखा हुआ है, ठीक है। Try these, how many centimetres make a kilometre, ठीक है। हम लोगों को यहाँ पे बोलना है वन किलोमीटर में कितना सेंटीमीटर होता है। तो देखो ये मैंने यहाँ पे तुम लोगों के लिए लिखा है one kilometre is equal to one lakhs centimetre, ठीक है। नेक्स्ट क्या लिखा हुआ है? Name five large cities in India, find their population, also find the distance in kilometre between each part of these cities. यहाँ पे हम लोगों को फाइव मतलब पाँच बड़े सिटीज़ का नाम लिखना है, उसमें कितने पॉपुलेशन है मतलब कितने आदमी रहते हैं वो लिखना है, और जो सिटीज़ के अंदर में डिस्टेंस है मतलब कितना दूरी है वो भी हम लोगों को यहाँ पे लिखना है, ठीक है। यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड सिटी है मतलब जहाँ पे सबसे ज़्यादा आदमी रहता है वो है दिल्ली। वहाँ पे रहते हैं 3.07 करोड़, ठीक है। उसके बाद और एक सिटी है मुंबई, उसमें जो टोटल पॉपुलेशन है व टोटल आदमी है वो है 2.08 करोड़, ठीक है। इतने लोग वहाँ पे मुंबई में रहते हैं। उसके बाद कैलकाटा है, वो भी एक अच्छा सिटी है, वहाँ पे रहते हैं 1.52 करोड़ लोग, ठीक है।
फोर्थ है चेन्नई, वहाँ पे रहते हैं 1.15 करोड़, ठीक है। और हैदराबाद, वहाँ पे रहते हैं 1.04 करोड़, इतने लोग यहाँ पे रहते हैं, ठीक है। अब डिस्टेंस हम लोगों को देखना पड़ेगा कितना है। दिल्ली से मुंबई का डिस्टेंस मतलब जो कितना दूर है वो है 1414 किलोमीटर्स, ठीक है। उसके बाद मुंबई से कैलकाटा जाने के लिए हम लोगों को कितना डिस्टेंस देखना पड़ेगा, 1925, मतलब 1925, ठीक है। कैलकाटा टू चेन्नई, कैलकाटा से चेन्नई का डिस्टेंस है 1665 किलोमीटर्स, ठीक है। चेन्नई टू हैदराबाद, चेन्नई से हैदराबाद का डिस्टेंस है 627, ठीक है। और कैलकाटा से दिल्ली का जो डिस्टेंस है वो है 1564, ठीक है। यहाँ पे हम लोगों को अंदाज़ा हो जाएगा कितना दूर है। Next, 1 kilometre is equal to 1000 metres, मतलब 1000 मीटर्स मिला के 1 किलोमीटर होता है, ठीक है। How many millimetres make 1 kilometre, मतलब कितने मिलीमीटर्स मिला के 1 किलोमीटर होगा। तो यहाँ पे हम लोगों को पता है कि 1 metre is equal to 1000 millimetre, 1 metre में 1000 मिलीमीटर होता है। तो हमें यहाँ से मिलेगा 1 kilometre is equal to 1000 metre, एक किलोमीटर में 1000 मीटर होता है, तो 1000 मीटर इंटू 1000, ठीक है, वो हो जाएगा मिलीमीटर। तो टोटल होगा 10 lakhs millimetre. Okay, we go to the market to buy rice और व्हीट। हम लोग जब बाज़ार जाते हैं राइस खरीदने, मतलब जो चावल है राइस खरीदने और व्हीट जो गेहूं है, ठीक है, we buy it in kilograms, हम लोग वो किलोग्राम्स में खरीदते हैं, ठीक है। हम लोग मार्केट में जाके बोलते हैं 1 किलो राइस मतलब 1 किलो चावल, ठीक है। हम लोग ऐसे मांगते हैं कि 1 किलो चावल दो, ठीक है। बट आइटम्स लाइक जिंजर और chillies which we do not need in large quantities, लेकिन जिंजर जैसे कि अदरक और चिलीज, ये सब हम लोगों को ज़्यादा क्वांटिटीज़ में नहीं चाहिए होता है, मतलब थोड़ा सा अमाउंट में चाहिए होता है, ठीक है। वी बाय इन ग्राम्स, यहीं पे हम लोग ग्राम्स का यूज़ करते हैं, ये सब हम लोग ग्राम्स में खरीदते हैं, ठीक है। We know one kilogram is equal to thousand grams. हम लोगों को पता है एक किलोग्राम में एक हज़ार ग्राम है, ठीक है। Next, have you noticed the weight of the medicine tablet given to the sick? कोई अगर बीमार पड़ जाए तो उन्हें जो टैबलेट्स दिया जाता है उसका वेट कितना है, तुम लोगों को पता है क्या? इट इज़ वेरी स्मॉल, वो बहुत कम होता है। इट इज़ इन मिलीग्राम्स, वो हम लोग मिलीग्राम्स में मेज़र करते हैं। जैसे कि one gram is equal to thousand milligrams, एक ग्राम में एक हज़ार मिलीग्राम्स होता है, ठीक है। What is the capacity of the bucket for holding water? एक बाल्टी जो होता है उसमें कितना पानी होता है, उसका कैपेसिटी कितना है, मतलब उसमें कितना पानी होगा। इट इज़ यूजुअली ट्वेंटी लीटर्स, वो नॉर्मली ट्वेंटी लीटर्स होता है, ठीक है। ये और एक फॉर्म है मेज़र करने का, ठीक है, जो लीटर बोलते हैं हम लोग। Capacity is given in litres, capacity को हम लोग लीटर्स में मेज़र करते हैं। But sometimes we need a smaller unit, वहाँ पे भी कभी-कभी हम लोग स्मॉलर यूनिट्स यूज़ करते हैं, ठीक है, जो है द मिलीलीटर्स। जैसे अभी थोड़ा देर पहले हम लोगों ने पढ़ा मिलीग्राम, वैसे ही यहाँ पे होता है millilitres. A bottle of hair oil, हम लोग जो बालों में जो ऑयल देते हैं, ठीक है, वो हम लोग मिलीलीटर्स में काउंट करते हैं, ठीक है। ए क्लीनिंग लिक्विड और ए सॉफ्ट ड्रिंक, कोई क्लीनिंग करने के लिए जो लिक्विड मिलता है वो, या फिर सॉफ्ट ड्रिंक जैसे कि कोका कोला या फिर थम्स अप, वो हम लोग जो आ, लेते हैं वो भी यहाँ पे मिलीलीटर्स पे काउंट होता है, ठीक है। Have labels which give the quantity of liquid inside in millilitres, इन सब में हम लोग देख पाते हैं मिलीलीटर्स में इनका जो कैपेसिटी होता है वो दिया हुआ रहता है, ठीक है। One litre is equal to one thousand millilitres, ठीक है। वन लीटर मतलब एक लीटर में हज़ार मिलीलीटर्स होता है, ठीक है।
Note that in all these units we have some words common like ये सब जो यूनिट्स हम लोगों ने पढ़े, यहाँ पे कुछ वर्ड्स कॉमन है, जैसे कि किलो, मिली एंड सेंटी, ठीक है, ये सब कॉमन है। We should remember that among these kilo is the greatest. हम लोगों को ये याद रखना है जो किलो है वो सबसे बड़ा है and milli is the smallest, और जो मिली होता है वो सबसे स्मॉलेस्ट होता है, जैसे कि किलोलीटर, किलोमीटर ये सबसे ज़्यादा होता है और मिलीग्राम, मिलीलीटर ये सब सबसे छोटा है, ठीक है। Kilo shows thousand times greater, मतलब किलो होता है हजार गुना ज़्यादा। Milli shows thousand times smaller, milli होता है हजार गुना छोटा, ठीक है। That is one kilogram equal to one thousand gram. One kilogram में हजार ग्राम होता है और one gram is equal to one thousand milligram, एक ग्राम में एक हजार मिलीग्राम्स होता है, ठीक है। Similarly centi shows one hundred times smaller, centi हम लोगों को सौ गुना स्मॉलर मिलता है, जैसे कि one metre equal to one hundred centimetre, one metre में सौ सेंटीमीटर होते हैं, ठीक है। ये सब हम लोगों ने पढ़ा। उसके बाद यहाँ पे try these, how many milligrams make one kilogram, कितना मिलीग्राम में एक किलोग्राम होता है। यहाँ पे हम लोग देख पा रहे हैं एक किलोग्राम में दस लाख मिलीग्राम्स होता है, ठीक है। Next, a box contains two lakhs medicine tablet, एक बॉक्स में दो लाख मेडिसिन टैबलेट्स हैं, ईच वेइंग ट्वेंटी मिलीग्राम्स, हर एक मेडिसिन का वेट है twenty milligrams. What is the total weight of all the tablets in the box in grams and in kilograms. यहाँ पे जो सबसे, यहाँ पे जो टोटल मतलब सारे मिला के जो मेडिसिन्स है उसका वेट कितना होगा, ग्राम्स में बोलना है और किलोग्राम्स में भी बोलना है, ठीक है। तो हम लोगों ने यहाँ पे किया है, तुम लोग देख पा रहे हो कि टू लैक्स इंटू ट्वेंटी मिलीग्राम, ठीक है, वो होता है फोर्टी लैक्स मिलीग्राम, ठीक है, इक्वल टू वो होता है four thousand grams. Forty lakhs milligrams और फोर थाउजेंड ग्राम्स एक होता है, ठीक है, मतलब same.
equal to four kilograms और फोर थाउज़ेंड ग्राम्स और फोर किलोग्राम्स भी सेम होता है, ठीक है। ये सब कैलकुलेशंस मैंने तुम लोगों के लिए यहाँ पे साइड में लिख दिया है, ठीक है, तुम लोग यहाँ से देख सकते हो। Next, try these. A bus started its journey and reach different places with a speed of 60 kilometre per hour. एक बस है, ठीक है, वो एक जगह से दूसरे जगह पे जा रहा है 60 किलोमीटर पर आवर के स्पीड में, ठीक है। The journey is shown on page 14। जो जर्नी है वो नेक्स्ट पेज में दिखाया गया है, ठीक है। यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस बोल रहे हैं। Find the total distance covered by the bus from A to D. A से डी जाने के लिए जो टोटल डिस्टेंस है, ठीक है, कितना दूर है वो हमें बोलना है, ठीक है। चलो, मैंने तुम लोगों के लिए वो नेक्स्ट पेज में जो बस का रूट है वो मैंने यहाँ पे कर दिया है, ठीक है। वो तुम लोग यहाँ से भी देख सकते हो या फिर नेक्स्ट पेज में भी देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे पूछ रहा है जो जर्नी है, find the total distance covered by the bus from A to D. A से डी जाने के लिए जो डिस्टेंस पड़ता है वो कितना है, ठीक है। हम लोगों को यहाँ पे जो डिस्टेंस है वो ऐड करना पड़ेगा, मतलब ए से बी जाने में लगता है 4170 किलोमीटर्स, उसके बाद बी से सी जाने के लिए लगता है 3410 किलोमीटर्स और सी से डी जाने के लिए लगता है 2160। ये तीनों ऐड करके मिलेगा हम लोगों को 9740। ये है डिस्टेंस इन दोनों में, ठीक है। नेक्स्ट, वैसे ही बोल रहा है डिस्टेंस बोलने के लिए कहाँ से, डी से जी जाने के लिए। हम लोग यहाँ पे भी जो डी से ई होता है उसका डिस्टेंस, ई से एफ और एफ से जी, ये डिस्टेंस टोटल ऐड करेंगे जो मिलेगा 15,520, ठीक है। वैसे ही find the total distance covered by the bus. ये बस ने जो टोटल डिस्टेंस ट्रैवल किया है, मतलब ए से बैक करके फिर से ए, वो कितना है, वो है 26,550, ठीक है।
Next, can you find the difference of distance from C to D and D to E? C से डी का डिस्टेंस और डी से ई का डिस्टेंस में जो डिफरेंस है, मतलब कितना डिफरेंस है, मतलब कितना ज़्यादा है या फिर कम है, ठीक है। तो सी से डी का डिस्टेंस है 2160, 2160 और डी से ई का डिफरेंस है 8140। तो हम लोगों ने यहाँ पे क्या किया है, 8140 माइनस 2160 जो होगा 5980। Okay, next, find out the time taken by the bus to reach A to B. हम लोगों को यहाँ पे बोलना है जो बस है वो ए से बी जाने में कितना टाइम लगेगा। यहाँ पे ए से बी का डिस्टेंस है 4170 और जो बस का स्पीड है वो है 60 किलोमीटर पर आवर। तो हम लोग 4170 डिवाइडेड बाई 60 करेंगे तो मिलेगा 69.5 आवर्स, मतलब इतना टाइम लगेगा। सी टू डी जाने में जो डिस्टेंस है वो है 2160, उसे हम 60 से डिवाइड करेंगे तो मिलेगा 36 आवर्स। तो सी से डी जाने में 36 आवर्स लगेंगे। ई से जी जाने में जो डिस्टेंस है वो है 4830, उसे हम लोग 60 से डिवाइड करेंगे तो लगेगा 80.5 आवर्स, ठीक है। और जो टोटल जर्नी है वो है 26,550, उसे हम 60 से डिवाइड करेंगे तो मिलेगा 442.5 आवर्स, ठीक है। चलो आज हम लोग क्लास यहीं पे ख़त्म करते हैं। तुम लोग अगर चाहो तो मेरा प्लेलिस्ट में जाकर सब वीडियोस देख सकते हो, उसका मैं लिंक आई बटन में दे दूंगा, ठीक है। अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना सारे दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब करना अगर मेरे चैनल पे न्यू हो, और बेल आइकॉन दबा देना ताकि हर वीडियोस का नोटिफिकेशन तुम लोगों के पास आता रहे। Thank you.